दोस्तों, एक बार फिर से जेठालाल, गड़ा फैमिली और पूरे गोकुल धाम का पोपट हो गया। यानी कि फिर से सुंदरलाल ने अपनी औकात दिखा दी कि भाई वो दया को नहीं लाने वाला। और अब यहाँ पर सारे गुस्से और जेठालाल का इतना मतलब पहले तो इमोशनल हो गया था यार, मेरे को भी रोना आ गया। और गाइस मैंने इसके बारे में एक और वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि मतलब तारक मेहता शो वाले जेठालाल के बारे में सोचते भी नहीं है मतलब उसकी फीलिंग्स का, उसके इमोशंस का, यहाँ तक कि पोपटलाल के साथ भी सेम मतलब अगर रियल लाइफ में ऐसी चीज़ हो तो काफ़ी ज़्यादा इनह्यूमन चीज़ होगी है। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी बात कर चुकी है गाइस और बिल्कुल वैसा ही हुआ। जेठालाल को देखकर यार सच में रोना आ गया। लेकिन दोस्तों फिर जेठालाल ने अपना दूसरा रंग दिखाया और भाई मैं तो यही सोच रहा था, अगर दया को ना लेकर आया ना सुंदर तो ना सारे गोकुल धाम वालों को मिलकर ना सुंदरलाल को पीट देना चाहिए। मतलब ऐसे कौन कर सकता है भाई? अब दोस्तों I know कि सुंदरलाल ना कोई जेन्युइन Reason देगा, ऐसा Reason देगा कि जेठालाल मतलब दिल से उससे माफ़ी मांगने लग जाएगा कि सॉरी सुंदर, मैंने तेरे को गलत समझा। मतलब इस तरह का कुछ ना कुछ Reason बताने वाले हैं, उसमें कोई डाउट ही नहीं है। क्योंकि दोस्तों पूरा एपिसोड निकल गया है, लेकिन सुंदरलाल ने Reason नहीं बताया है और यही सस्पेंस छोड़ा गया कि आखिर क्या चीजें हुई है, सुंदरलाल आया क्यों है फिर, और इस स्टोरी में रोशन भाभी की एंट्री कैसे होने वाली है, ये भी चीज देखनी होगी दोस्तों। तो सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों Bollywood Talk को आने वाली इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए, और वीडियो को लाइक करे बिना मत जाना यार।